एलो प्रेंट्स विल्कम टो टिकपाइंग अगेंग दोस्तों आज मैं आपके लिए फिर से एक बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही यूसफुल आप लेकर आया हूं दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं एक आप के बारे में जो एक एंडुड आप है और बहुत ही हमारे लिए यूसुल है और बहुत सारे शॉटकर्ट्स और बहुत सारे नए नए फीचर्स इसके इंदर हमें दिये हैं और डिफिनेट्ली बहुत सारे अंडुड के आप ऐसे हैं इनके बारे में हम नहीं जानते हैं दोस्तों उनी में कई एक आप है जिसके ब लेते हमें यह देता है तो चलिए देखते हैं इस आप को practically और समझते हैं इसकी सारी चीजों को दोस्तों अगर आपने अब तक के इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इससे सब्सक्राइब जरूर कर ले साथ ही बेल आइकन को भी प्रिस कर ले ताकि जब भी कोई एक तो place store on किया यहां पर उबर की तरफ हमें type करना है full view जैसे हम यहां पर full view type करते हैं पहला result अगर आप प्रॉपर keywords को डालोगे तो यहां पर डारेक्ली जो result है वह हमारे उस app के बारे में किसी जिसका guide लेना है तो यहां पर हम guide पर tap करेंगी में वीडियो पर जाना है तो में वीडियो में वीडियो तो नॉर्मली यहां पर फिलाला भी में इसको नंग कर लेता हूँ और आपको सारी चीते step by step बता देदो दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा मैं आपको बहुत सारे इसके best features बताने वाला हूँ मैं सारे इसके feature जो useful है बताऊंगा आपको लेकिन आप इससे पूरा देखेंगे तो आपको बहुत ही अच्छे से और बहुत useful features आपको बता चलेंगे तो चलेए कुछ basic features यज के पहले देख लेते हैं तो normally यहाँ पर जैसे वह से जो यहाँ पर हम देख सचते हैं तो आप कर जाएगे एफ पर जाने के पद किसी I- swag किसी अप सी अगर आप अन najbardziej यह पाज जो है यह सरी किसे यहीं से शोटकट में on हो जाएगा यह तो गया basic feature अगर इसे back करना है तो back करने के लिए normally वही icon जो हमें इस पूव यू का नजर आ रहा है on screen तो इसे हम right में drag करते हैं जिसे हम right का button है उसको right में drag करके भी उसे इस तरीके से arrow नजर आते हैं देख सकते हैं पर तो arrow नजर आ रहा है इसका मतलब यह हैं कि आप बैक कर सकते हो उस option से तो normally यहां पर यह तो रहा है यह basic उसे तरीके से नीची के तरप अगर आप में da ран्ग करेंगे तो हमारा नोटिफिकेशन ओन होता है तो यहां पर जिसे हम देखेंगे तो नोटिफिकेशन हमारा इस तरीके से यह आन हो गया पक कर लेते हैं उसे अगर हम टैप करके रखते हैं तो टैप करने के बार यहां पर बहुत सारे और भी बहुत सारे उप्शन से जिस पर भी आप इसको जो है आपकी फिंगर को छोड़ोगी तो वह चीज जो यहां से ओपन हो जाएगी जैसे फुर्दम पर अगर मैं ट्रांसेट के ओपर लाकर इसे छोड़ता हूं तो देखें आप पर गूगल ट्रांसलेट जो है यह हमार लिए था ऊसे तरीके से यहां पर जैसे मुझेटर टाप कर के रखते तो यहां पर राइट सैड में कुछ बटन सम देख सकते हैं इसकी पोजिशन आप चैंज कर सकते हैं मतलब को कहा पर इसके इक एस अरिया पर जो है यह आपका जो आइकॉन है इस पर्टिकुलर इस अप का यह कहा नजर आना चीह उसकी पोजिशन आपको सेट करनी के लिए अलाव करता है तो यहां पर जो भी सुटेबल पोजिशन आपको लग रही है तो यहां से अब उसको सेट कर लिए हो फर्मनेंटली जब तक कि आप चेंज ना करो वहीं पर प्रिजेंट होगा उसे टैप कर नजर आ रहे हैं यह रिसेंटली बदलते रहते हैं जैसे आप उसे यूज करो कोई और अप्लिकेशन सब्रूं करोगे तो यहां पर आ जाएंगी जो पुरा नहीं हो कट हो जाएंगे बड़ अगर आप चाहते हो कि वह आप्लिकेशन जो आपको बार बर लगते हैं वह चाहिंगे जिसे सेट कर सकता हूं जिसे हां पर अबनने के बाद यहां पर किसी पी ein åpस्यों क्योंद्षेधित हुएंग बदले इहुए जो रहे हैं रहा है वह है FULL SKIN SCIN SHOT, जो SCRIN हमारे सामने हैं, अगर हम चाहते हैं, कि FULL SKIN, जो है, SKIN SHOT बन जाए, वो CAPTURE होकर हमें नजहरे आए, तो यहां पर हम इस तरीके से उसे, यहां पर서 नाकर से छोड देंगे, तो देखें, यहां पर हम देख सकते हैं कि यहां पर पुरा FULL SICKIN जो screen mobile का हमारे सामने था, वो यहाँ पर इस तरीके से हमें नजर आ गया है, तो दोस्तों यहाँ पर हम जो भी इसके साथ में treatment करना चाहें, वो हम action दे सकते हैं, जो भी action देना चाहें, तो यहाँ पर हम उस image को, उसके जरीए कोई और other image को उससे related search कर सकते हैं, Google में, या फिर किसे से share कर सकते हैं, उसे copy कर सकते हैं, उसे edit कर सकते हैं, उसे save कर सकते हैं, जितने भी options यहाँ पर जो command दे 1 by 1 minute को की नहीं हैं, तो दोस्ते हैं यहाँ पर इस तरीके से, जो ही यह था full screen screenshot, पैक कर लेता हूं, अगला option जो हमें नजर आता है, यह ज्यादा useful है, जो है multiple screenshot, means अगर हम चाते हैं, जो भी running screen हमारे सामने हैं, तो उसके कुछ portions को हम cut करके, उसे merge करे, उसे मिलाए, और फिर उसे किसे से share करे, या फिर कोई action उसको apply करे, तो हम इस option का इस्तेमाल कर सकते हैं, तो जैसे मैं यहाँ पर इसको छोड़ता हूं, तो देखे सबसे पहले तो यहा हम manage कर सकते हैं, उसे हम 20 में लाकर, जो plus, जो यहाँ पर हम नज़र आ रहा है, उसके ज़री हम screen को move कर सकते हैं, पुछली यहां पर इतना portion मेंने mark किया, अगर हम इसे पहले, इतना portion अगर हम copy करना चाहते स्किन शोट लेना चाहते हैं, तो यहाँ पर हम इसे screenshot लिए तो यहा यहां पर हमें red side में नजर आ रही है तो दोस्तों और यहां पर हमें second time plus पर हमने क्लिक किया है tap किया है तो यहां पर पूछ रहा है कि आपको अगला काउन सा skin इसके साथ में जोनना है तो दोस्तों यहां पर हम जिसे for example मैं एक Google जो है transit मैंने on किया इसके बाद अगर मैं इसका कोई portion मैं copy करना चाहता हूं जिसे for example यहां पर इतना portion मैंने set किया set करने के बाद मैं इतना portion जो पहली image है उसके साथ में जुडना चाहता हूं तो दोबार हमें plus के sign पर tap करना होगा तो जैसे हम प्लस के सेंट पर टैप करते हैं नीचे तो हमारे जो पहली स्कीन थी उसके साथ में यहां पर जो हमारे दूसरी इमेज है वह मर्च हो गई है मिल गई है उसी तरी के से हम और भी बहुत सारी अलग-अलग जगवा स्कीन शॉट ले सकते हैं जैसे अगर फॉ है वह एक ही में आ गए है और अगर और हम मिलाना चाहे इसके साथ में और पॉर्शन तो हम दोबारा प्लस करेंगी और इस तरही से जोडते जाएंगी जितने भी इमेज के जो भी हिस्सा हमें उसके साथ में अटाइज करना है उसे अगर हम इतना ही चाहते हैं तो उसे हम इ अलग अलग पॉर्शन जो है यह एक ही में मिल गए हैं और हम इसको कोई भी एक्षन फिर हम दे सकते हैं तो दोस्तों यह थी वो चीज अलग अलग मल्टिपल इसके शोट्स उसके बाद अगला जो ऑप्शन है में नजर आ रहा है यहां पर जो होता है यह इसके रिकॉडर फि है उसके बाद आगला जो ऑप्शन यहां पर हमें डिया है रिजिनल इसके रिकॉडर एक रिकॉडर तो दोसे यहां पर यहां पर जाधा यूसुल है तो दोस्तों यहां करने के बाद हम उतना particular portion जो है वो हमारे मुबाइल कर सकते हैं दोस्तों फिलाल अभी दुन उप्शन में open नहीं कर रहा हूं तो फिलाल मेरा recording शुरू है इसके लिए में उसे दुबारा रन नहीं कर रहा हूं तो दोस्तों यहां पर और एक option इसके नर्स सबसे important और सबसे बेस्ट जो है वो लगा जो मुझे लगा है तो दोस्तों यह फिलाल मैप को अभी बता रहा हूं तो दोस्तों यहां पर सबसे पहले जो हमारा जो फूव का icon है उसे इसे कहीं पर क्लिक नहीं किया है जैसे मुझे कहीं पर रोखेंगे तो इस तरीकिसे हमें पहले तो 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 प्लस का नजर आएगा टूल जो है तो हम देख सकते किसी भी icon के ओपर उसको लेकर जाकर मार्क कर सकते हैं और उसे क्याप्चर कर सकते हैं तो उस यहां पर फॉर जांपल जिनने भी icons यहां पर हमें नजर आ रहे हैं तो उसमें से अगर मैं चाहता हूं कि किसी icon का text में copy करूं या पर उस particular image को जिसे फॉर जांपल में play store पर उसको लाता हूं जैसे थोड़ी देर एक यहां पर यहां पर नजर आया है और जैसे में finger को उठाता हूं तो देखिए यहां पर जो उसके अंदर का text था वह यहां पर दो चीज़े में बताई उसके अंदर लिखावा मैटर जो है जो फाइल लिखा था तो फाइल जो लिखावा है उसे उसने से फाइल पहले जो यहां पर टेक्स्ट के फॉर्मेट में उसने शोग किया और नीचे जो हुआ जैसे फॉर दंपल अगर में उसको सर्च करना चाहते हूं तो सच करने के लिए यहां पर हम पर सच का आइकॉन है वह से हम टाप करते हैं पहला जो जी लिखा हुआ है तो जैसे यहां पर हम टाप करते हैं तो देखिए हैं आटुमेटिकली दोबारा मैं आपको करके बता देता हूं फिलाल मेरा डेटा जो डेटा Connextion जो बन्ह था तो ड्राइक किया कि यहां पर अजर्दा कोंजितारीक सेमार्ट किया मार्ट करने के बाद यह ओपर हमें फाइल संदर में हम सबसके हैं कि अनरों और था उसके जर्ए iso डारिक्ली सर्च किया है फाइल सब्सकते हैं इस तरीके से यहां से वो भी obtained carry यहां पर हम देखिए इसके इंदर जो ऑप्शन यहां पर शेयर का है तो हम यहां से शेयर पर टैप करके जो हमारा फाइल लिखावा था उस वर्ड को हम किसी से शेयर कर सकते हैं यहां पर आगे कॉपी का बटन होता है कॉपी है उससे तरीके से और एक इंपॉर्टन ऑप्शन जो है सबसे इंपॉर्टन ऑप्शन जितने भी है उसमें से यह भी है कि यहां पर उस पर्टिकुलर वर्ड को ट्रांसलेट कर सकते हैं जैसे यहां पर पर जमपल मैंने जो फाइल लिखावा है इसे में मार्क करता हूं मार्क करने के बाद जो उपर फाइल लिखा है अगर हम चाहते हैं कि जो उपर लिखावा मैटर है वो ट्रांसलेट होकर हमें नजर आए तो यहां पर हम जो यहां पर गूगल ट्रांसलेट क चाहूं ले सकते हो जैसे फिलाल मैंने फाइल्स किया था इंगलिश हिंदी मैंने टांसेशन उसकी लांगविज टेट करके रखा हुआ है तो दोस्तों यहां पर इस तरीके से वह हम किसी भी कोई भी रनिंग वर्ड को जो भी हमारे सामने है उस वर्ड को जो है यहां पर हम उ यूज कर रहा हूँ इसे और यूसफुल लगा है मुझे फीचर और काफी इसके अंदर अच्छे-चे फीचर से मैं बहुत सारे अलग-अलग फीचर एक ही साथ हमें करके दिये हैं तो दोस्तों इससे आप डाउनलोड कीजिए यूज कीजिए इनकेस अगर आपको कोई प् तो दोस्तों उमीद है यह वीडियो आपको पसंद आया होगा और यह आप जिसका रिवू मैंने आपको बताया है यह आपको पसंद आया होगा और आपका वक्त इससे डेफिनेटली जो है इसका यूज करके बचेगा तो दोस्तों इसे डाउनलोड कीजिए इसे पैक्टिक